खबर मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal से है, जहां Bhopal में छब्बीस साल के युवक ने पत्नी से फोन पर बात करते करते शादी की सालगिरह के दिन सुसाइड कर लिया। उसने शादी के बंधन में बांधने वाले गठबंधन से ही फांसी लगाई। पत्नी के मायके जाने के बाद से वह तनाव में था। हालांकि सुसाइड के कारणों का खुलासा नहीं हो सका। अशोका गार्डन के दशमेश नगर में रहने वाला छब्बीस साल का सुनील अहिरवाल जॉब करता था। परिजनों ने बताया कि शुक्रवार शाम को वह फोन पर अपनी पत्नी से बात कर रहा था। बात करते करते वह कमरे में चला गया। छोटे भाई अजय ने बताया कि मां पन्ना बाई ने भैया को आवाज दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया। परिजनों ने उसे आवाज देते हुए दरवाजा खोलने का काफी प्रयास किया। कमरे की खिड़की से मां ने अंदर झांक कर देखा तो सुनील को फंदे पर लटका देखा। महज नौ मिनट के अंदर ही सुनील ने फांसी लगा ली। हम सब भैया के कमरे पर पहुंचे, देखा तो उन्होंने फांसी लगा ली थी। घटना की सूचना पुलिस को दी। अजय ने बताया कि पिछले कुछ महीनों से वह परिवार को लेकर चिंतित थे। उनके ससुराल वाले उनके तलाक के पीछे पड़े हुए थे। सुनील की पिछले साल ही सागर की रहने वाली सपना से शादी हुई थी। कुछ ही महीनों के बाद सपना सुनील को छोड़कर अपने मायके चली गई। उसके बाद से वह तनाव में थे। शुक्रवार को उनकी शादी की सालगिरह थी। इसी दिन उन्होंने सुसाइड कर लिया। सुनील के छोटे भाई अजय ने बताया, घर में बीस साल की भांजी की शादी की तैयारियां चल रही थी। शादी को लेकर भैया बेहद खुश थे। चाहते थे कि भाभी पिछली लड़ाई भूलकर रविवार को होने वाली भांजी की शादी में शामिल हों। भैया ने भाभी को मनाने के लिए कॉल किया था। दोनों की अचानक ही फोन पर बहस शुरू हो गई थी।